नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रंजीत और स्वागत है आप सभी का RKJ_civil pathshala YouTube channel पर। दोस्तों, आज के the hindu newspaper का एनालिसिस हम करेंगे। सबसे पहले editorial वाले हिस्से को देखें तो आज दो आर्टिकल देखने वाले हैं। पहला आर्टिकल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के मिसयूज से रिलेटेड है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का प्रयोग हर कोई करना चाहता है, ठीक है। और दूसरी नंबर की बात यह है, जैसे कि कोई कंपनी है, उसके जो शेयर होल्डर हैं, ठीक है, तो कंपनी हमेशा ये सोचती है कि मेरे जो शेयर होल्डर हैं उनको कैसे करके ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट दिया जा सके। अब प्रॉफिट देने के चक्कर में कभी-कभी वो क्या काम करती है, कभी-कभी अपनी एआई टेक्निक का इस्तेमाल करके उसका मिसयूज़ करने लग जाती है। आगे कैसे करके मिसयूज़ होता है, यहाँ पर इस आर्टिकल में हम विशेष चर्चा करने वाले हैं। सेकंड वाला जो हमारा आर्टिकल होने वाला है, ये बजट 2024 का एनालिसिस है। इसमें हम समझने की कोशिश करेंगे कि सरकार को जो वेलफेयर वाली स्कीम है उसके ऊपर पैसा खर्चा करने की ज़रूरत है, जो कि बजट से हमें ये पता चलता है कि सरकार कहना चाहिए काफ़ी समय से इसमें कटौती करते जा रही है। जैसे कि मनरेगा की हम यदि बात कर लें, इसके अलावा भी बहुत सारी स्कीम है, जैसे कि चाहे वो पोषण अभियान वाली स्कीम हो, चाहे वो आंगनवाड़ी स्कीम हो, चाहे वो राशन से रिलेटेड स्कीम हो, जिसमें सरकार पैसे का जो एलोकेशन है ना उसको कम करते जा रही है। तो ये एक चिंता का विषय है, इसके ऊपर हम चर्चा करने वाले हैं। तो देखते हैं दोस्तों इस आर्टिकल को, जो कि पार्टिकुलरली सरकार वेलफेयर स्कीम के लिए बजट में जो कमी कर रही है, कटौती कर रही है, इसके ऊपर ये आर्टिकल फोकस करता है। सरकार लोगों के वेलफेयर के लिए बहुत सारी स्कीम लेकर के आती है, जैसे कि सबसे पहली बात करें खाना अवेलेबल कराने के लिए। खाना अवेलेबल कराने के लिए सरकार क्या काम करती है, जो सार्वजनिक वितरण प्रणाली वाला सिस्टम है उसके माध्यम से लोगों को सस्ती दर पर खाद्यान्न या फिर फ्री में खाद्यान्न अवेलेबल कराती है। सेकंड नंबर, यदि हम बच्चों की बात कर लें तो स्कूल में मिड डे मील स्कीम चलती है। मिड डे मील स्कीम के माध्यम से सरकार ये इंश्योर करती है कि कम से कम बच्चे खाना के बहाने से स्कूल आएंगे, या फिर घरों में इतनी भी क्वालिटी का खाना नहीं मिल पाता है तो इससे बच्चे कुपोषित रह जाते हैं, उनको थोड़ा पोषण हम प्रोवाइड कर सकें।
इसके अलावा और भी कुछ योजनाएँ हैं, जैसे कि मनरेगा जैसी स्कीम होती हैं, गांव वालों को बाहर काम करने नहीं जाना पड़े। किसान लोग जो रहते हैं हमेशा उनको काम नहीं रहता है, टाइम टाइम से काम रहता है खेतों में, तो जब वो लोग खाली रहते हैं उस समय में शहर की तरफ जाते हैं मेहनत मजदूरी करने के लिए। तो सरकार ने सोची कि हम एक काम करते हैं कि मनरेगा के अंतर्गत सौ दिन का रोजगार की गारंटी हम देते हैं ग्रामीण परिवारों को। इसके अलावा भी बहुत सारी स्कीम्स होती हैं, उसका भी यहाँ पर हम जिक्र करने वाले हैं। तो ये स्कीम हमारे देश के निर्माण के लिए, गरीबों के निर्माण के लिए बहुत इम्पोर्टेंट हो जाती है। लेकिन यदि सरकार कंटिन्यू इसमें बजट में कटौती करती है ना, तो इसका जो परिणाम है वो अच्छा नहीं होने वाला है, बुरा ही होगा। यूनियन बजट को बहुत सारे लोगों ने क्रिटिसिज्म किया है, वेलफेयर फ्रंट पर ये उतना खरा नहीं उतरा है, क्योंकि सरकार इंक्रीज़ नहीं करी है एक्सपेंडिचर को वेलफेयर स्कीम के ऊपर, जो कि सपोर्ट करते हैं मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटी को हमारे देश में। चौंतीस परसेंट जो पॉपुलेशन है वो सर्वाइव कर रही है लेस देन हंड्रेड रुपये पर डे, एंड इक्यासी करोड़ से भी ज़्यादा जो पीपल हैं उनको रिक्वायरमेंट है फ्री फूड ग्रेन की अभी तक यदि देखा जाए तो। तो जाहिर सी बात है इतनी ज़्यादा कंडीशन हमारे पास ख़राब है कि चौंतीस परसेंट जनसंख्या प्रतिदिन सौ रुपये से भी कम में अपना गुजारा कर रही है। इक्यासी करोड़ से अधिक लोगों को जीवन यापन करने के लिए मुफ्त खाद्यान्न की आवश्यकता होती है। तो सरकार को क्या करना चाहिए? बहुत सारे लोग ये बोलते हैं कि सरकार इस प्रकार से जो फ्री में फूड ग्रेन अवेलेबल कराती है, कम दाम में अवेलेबल कराती है, तो इससे लोग आलसी बन जाते हैं, काम नहीं करते हैं, घर में बैठे रहते हैं। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि खाली चावल और गेहूं ले करके, गेहूं भी नहीं देते हैं, चावल ही देते हैं। चावल अकेला यदि आपको मिल जा रहा है तो चावल अकेला खा करके आप नहीं रह सकते हैं। दूसरी बात यह है, आपको परिवार को भी पालना है, बच्चों को स्कूल भेजना है, हेल्थ में पैसे खर्चा करना है, ऐसे बहुत सारे खर्चे होते हैं जिनको आप फुलफ़िल नहीं कर सकते हैं, बिना काम किए आप नहीं रह सकते हैं। तो ये होता है कि चावल का जो पैसा रहता है ना वो बच जाता है उनका, लेकिन तेल, सब्जी, ये सब चीज़ तो उनको ख़रीदना ही पड़ेगा। वो व्यक्ति तो कभी ये सोच भी नहीं पाएगा कि अंडा खा लेता कि घी वाली रोटी खा लेता कि चिकन खा लेता, मुर्गा खा लेता। ऐसा तो है नहीं कि पूरे पैसे की उनकी बचत हो जा रही है।
तो देखा जाए ना, वेलफेयर फ्रंट पर जो यूनियन बजट है अभी फिर से कहना चाहिए फेल हो गया है या फिर इसका बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म हो रहा है। पार्टिकुलरली यहाँ पर बीजेपी का जो कार्यकाल है उसकी ही चर्चा करी जाती है। आर्टिकल्स ज़्यादातर बहुत सारे ऐसे मिल जाएंगे जिसमें सरकार की क्रिटिसिज्म नहीं किया जाता है। ऐसे आर्टिकल बहुत कम हमको देखने को मिलते हैं जिसमें क्रिटिसिज्म रहता है सरकार की योजनाओं का। तो हम की वेलफेयर स्कीम्स की बात करते हैं एंड अंडर फंडिंग, जैसे कि मनरेगा की हम बात कर लें। गवर्नमेंट की बिगेस्ट वेलफेयर स्कीम है कौन कौन सी? Mahatma Gandhi national rural employment guarantee, MNREGA जिसको बोला जाता है, और दूसरा आ जाता है नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट, मतलब फूड सब्सिडी आप बोल सकते हैं इसको। लेकिन ये जो दो स्कीम है इसका जो बजट एलोकेशन है कंटिन्यूसली गिरावट देखने को मिली है। यदि हम जीडीपी के शेयर के हिसाब से देखें, 2014-15 से ही हम डेटा उठा करके देख रहे हैं। कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के दौरान में गवर्नमेंट दो ही स्कीम के ऊपर रिलाय कर रही थी उस मेजर डिजास्टर से बचने के लिए। तो आप सोच सकते हैं कि ये जो दो ठो स्कीम है कितनी महत्वपूर्ण हो जाती हैं। मनरेगा की जो स्कीम होती है ये 100 डेज ऑफ एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करती है, जबकि जो फूड सब्सिडी होती है ये रिस्पॉन्सिबल है, ये फ्री फूड ग्रेन अवेलेबल करा रही है 2/3 पॉपुलेशन को, मतलब हर तीन में से दो लोग को आप ये बोल सकते हैं, दो तिहाई पॉपुलेशन इसी पर निर्भर है। तो जो नफ्सा का एक्सपेंडिचर है वो 0.72% था जीडीपी का, और वहीं 2024 में इसका जो एलोकेशन है वो 0.63% हो गया है जीडीपी का, मतलब सरकार ने फिर से यहाँ पर कटौती कर दी। सरकार की सॉरी देश की कंडीशन की यदि हम बात करें, जहाँ पर 100 करोड़ से भी ज़्यादा जो पॉपुलेशन है वो अफोर्ड नहीं कर पाती है हेल्दी डाइट को। हेल्दी डाइट नहीं खा सकते, खाना में सलाद चाहिए, घी, अंडा, मछली, दाल, बहुत सारी चीज़ें चाहिए जो मेरे को भी समझ में नहीं आ रहा है क्या क्या नाम बताऊं आप लोगों को। तो हेल्दी डाइट चाहिए, आप सोच सकते हैं 100 रुपया एवरेज जो लोग कमा रहे हैं वो लोग क्या खर्चा करेंगे इतना, उसमें उनके फैमिली वालों को भी पालना है। Where just about 50% have 3 meals a day, मतलब 50% ही जनसंख्या ऐसी है जो कि दिन में कहना चाहिए 3 बार खाना खा सकती है। कुछ कुछ लोग तो ऐसे भी हैं एक ही टाइम खा के अपना गुजारा करते हैं, ऐसी कंडीशन उनकी ख़राब है इकोनॉमी की दृष्टि से देखा जाए तो। वहीं यदि हम मनरेगा की बात कर लेते हैं तो जो तो जो मनरेगा के लिए एलोकेशन है वो पॉइंट टू सिक्स परसेंट है जीडीपी का, और पिछले साल जो है सरकार point two nine percent allocate करी थी, तो इस बार फिर कटौती कर दी है। तो शेयर ऑफ जीडीपी के हिसाब से यदि देखा जाए आज के समय में 25% लेजर कंबाइंड बजट एलोकेशन, जैसे दोनों को मिला देंगे ना तो 25% कम एलोकेट करी है 2014-15 से यदि हम इसकी तुलना करते हैं तो। अब हम अलग-अलग ग्रुप की यहाँ पर हम चर्चा करने वाले हैं, जैसे कि जो वल्नरेबल ग्रुप होता है, सरकार क्या काम करी है, उन लोगों को कितना याद कर रही है। हम बात कर रहे हैं national social national social security sorry national social assistance programme की। तो यहाँ पर नेशनल सोशल असिस्टेंस प्रोग्राम, ये जो अ, सरकार स्कीम लेकर के आई थी, इसके माध्यम से सरकार क्या काम करती, जैसे मध्य प्रदेश की यदि हम बात कर लें, महिलाओं को हज़ार रुपया महीने का सरकार दे रही है, सपोर्ट कर रही है। लेकिन ये जो नेशनल असिस्टेंस प्रोग्राम होते हैं, ये सपोर्ट करते हैं ऐसी फैमिलीज़ को जिन्होंने अपना जो ब्रेड विनर है उसको खो दिया है, मतलब जो मुख्य कमाने वाला व्यक्ति है वो ही नहीं रहा, अब परिवार को कौन चलाएगा। इसमें कोई इंक्रीज नहीं देखने को मिला है कि इसमें नेशनल सोशल असिस्टेंस प्रोग्राम में, जबकि इसमें वृद्धि होना चाहिए था। जैसे कि यहाँ पर तुलना यदि हम कर लें बजट एलोकेशन की, इस साल एग्जैक्टली सेम ही रहा है। यदि हम नॉमिनल टर्म में यदि हम बात करें, इसका जो एक्सपेंडिचर है शेयर ऑफ जीडीपी के हिसाब से देखें तो 2014 में कितना था, पॉइंट जीरो सिक्स था, अभी जो कि घट करके पॉइंट जीरो थ्री हो चुका है। इस स्कीम के अंतर्गत सरकार क्या काम करती है, इस योजना के अंतर्गत बुजुर्गों को दो सौ रुपये प्रति माह और विधवाओं को तीन सौ रुपये प्रति माह की मामूली पेंशन दी जाती है। ये राशि दर्जनों अर्थशास्त्रियों के बार बार अनुरोध के बावजूद 2006 से अभी तक नहीं बढ़ाई जा चुकी है। यदि इन कमज़ोर समूहों को केवल राज्य के भरोसे छोड़ दें, सरकार के भरोसे छोड़ दें, तो वे तीस रुपये प्रतिदिन की गरीबी रेखा पर भी कम से कम छियासठ परसेंट गरीबी रेखा से नीचे रह रहे होंगे। ये कंडीशन है। तो पावर्टी लाइन की हम बात कर रहे हैं, जैसे कि जो लोग तीस रुपया पर डे के हिसाब से कमा रहे हैं, तो ये लोग छियासठ परसेंट, एटलीस्ट छियासठ परसेंट लोग ऐसे हैं जो कि बिलो पॉवर्टी लाइन बिता रहे हैं अपने आप को। अब हम बात करते हैं वेलफेयर एंड न्यूट्रिशन स्कीम्स की। जैसे कि हम बात करते हैं जो महिलाएँ होती हैं और जो बच्चे हैं या फिर जो गर्भवती महिलाएँ हैं, उनकी यदि हम बात कर लें, यदि हम वुमेंस की बात कर लें, ठीक है, कि वुमेंस मालन्यूट्रिशन से कैसे प्रभावित होते हैं। सबसे पहली बात तो यह है, यदि महिला कुपोषित है ना तो उसका बच्चा भी कुपोषित ही रहेगा। हमारे देश में रिसेंटली देखा जाए ना, women and child development minister ने Parliament में ये कहा था कि 50% से भी ज़्यादा बच्चे ऐसे हैं जिनकी उम्र पाँच साल से कम है, वो क्रॉनिक मालन्यूट्रिशन को फेस कर रहे हैं। पाँच साल से कम उम्र के बच्चे में ही यदि कुपोषण की समस्या हो जाएगी ना तो बच्चे का दिमाग विकसित नहीं होगा, पढ़ाई लिखाई में वो फिर पिछड़ जाएगा बाकी बच्चों से। अब हमारे देश में एनीमिया की बात कर लें, जिसको हम खून की कमी बोलते हैं ना, तो खून की कमी क्यों होती है? खान पान अच्छा नहीं रहेगा, हरी पत्तेदार सब्जियां खाना है, पालक खाना है, ये सारी चीज़ें मिल नहीं पाती हैं महिलाओं को, तो खून की कमी चले जाती है, आयरन की बीमारी हो जाती है, एनीमिया की बीमारी हो जाती है। और ये जो एनीमिया है फिर आगे चलकर बहुत घातक हो जाता है डिलीवरी के टाइम में। एनीमिया की रेट यदि हम बात करें इंडियन वुमेंस की, तो इंडियन वुमेंस में ट्वेंटी परसेंट है, चिल्ड्रन में पंद्रह परसेंट है, यदि हम ग्लोबल एवरेज की बात करते हैं तो। अब हम सक्षम आंगनवाड़ी एंड पोषण 2.0 की यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं। हम बात करने वाले हैं यहाँ पर आंगनवाड़ी, हमारे आंगनवाड़ी सिस्टम की एंड पोषण अभियान 2.0 की। तो ये दोनों जो है वेलफेयर स्कीम है जो कि child malnutrition and hunger को काउंटर करने का काम करते हैं। आंगनबाड़ी प्रोग्राम को आज के समय में मर्ज कर दिया गया है प्राइम मिनिस्टर के over reaching scheme of holistic nourishment Poshan Abhiyan में and a nutrition scheme for adolescent girls in 2021-22। तो आंगनबाड़ी का जो प्रोग्राम है ना, अब समझ में नहीं आता है, इसलिए नहीं आ रहा है क्योंकि सरकार ने इसको मर्ज कर दी है। बजट जो एलोकेट किया गया था सेम चीज़ के लिए डिक्लाइन हमको देखने को मिला है मोर देन सिंस यदि हम 2014-15 से आज तक की बात करें। जैसे कि उस समय में सरकार 0.13% खर्चा कर रही थी आंगनबाड़ी के ऊपर, पोषण अभियान के ऊपर, जो कि घट करके 0.06 हो चुका है यदि हम रिसेंट बजट के हिसाब से देख लें। इसके बाद सरकार की मिड डे मील स्कीम आ जाती है। मिड डे मील स्कीम कितनी इम्पोर्टेंट हो जाती है गांव के सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों के लिए, आप अच्छी तरह से जानते हैं।
सरकार ये स्कीम लेकर के आई थी ताकि माल न्यूट्रिशन को एड्रेस किया जा सके, हंगर को कम किया जा सके स्कूल जाने वाले बच्चों के लिए। पार्टिकुलरली गवर्नमेंट रनिंग स्कूल में ये स्कीम सरकार ने चलाई थी, जिसको mid day meal scheme shortcut में एमडीएम प्रोग्राम बोला जाता है। तो अभी तक देखा जाए ना तो जो एमडीएम प्रोग्राम है ये कवर करते हैं 12 करोड़ चिल्ड्रन को हमारे देश में। इस स्कीम के बारे में भी यदि देखा जाए ना, ये प्रोग्राम काफ़ी सक्सेसफुल रहा है, क्योंकि इससे बच्चे, बच्चों का जो क्लास अटेंडेंस है ना उसमें इंक्रीज़ देखने को मिला है, बच्चों का जो एजुकेशनल लेवल है वो बढ़ा है, साथ ही साथ जो न्यूट्रिशनल पोषण वाला लेवल है उसमें भी वृद्धि हमको देखने को मिली है। इसके बावजूद भी 2014-15 में जो पैसा दिया जाता था उसका सरकार ने आधा कर दी है। फाइनेंस मिनिस्ट्री को जब बोला गया था कि ब्रेकफास्ट की स्कीम भी चालू कर देते हैं, जैसे ये खाना की स्कीम है तो नाश्ता की स्कीम भी चालू कर देते हैं। 2021 में सरकार ने बोल दी कि हमारे पास में पैसा कम है, जबकि तमिलनाडु में इस स्कीम का बेहतर रिजल्ट हमको देखने को मिला था। इसके बाद एजुकेशन सिस्टम की यदि हम बात करें, primary and secondary primary and secondary education system की हम बात कर रहे हैं, तो जो शेयर ऑफ जीडीपी है सेंट्रल एक्सपेंडिचर ऑन एजुकेशन की बात करें, इसमें भी गिरावट देखने को मिली है। सरकार पहले पॉइंट दो दो परसेंट, पॉइंट बाईस परसेंट करती थी, जो कि घट करके पॉइंट पच्चीस परसेंट हो गया है। नहीं, पहले पॉइंट पच्चीस था जो कि घट करके पॉइंट बाईस परसेंट हो गया है। हालांकि जो प्राइमरी एजुकेशन का इनरोलमेंट रेट है वो काफ़ी हाई है, इसके बावजूद भी देखा जाए एजुकेशन क्वालिटी के मामले में, बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर के मामले में, तो ये सारी चीज़ें कंसर्निंग हैं। साथ ही साथ क्योंकि एजुकेशन का जो शेयर है जीडीपी में, इसमें भी हमको गिरावट देखने को मिला है। एजुकेशन का जो शेयर है इसमें गिरावट देखने को मिला, जैसे कि पहले पॉइंट थ्री सेवन परसेंट था, पॉइंट सैंतीस परसेंट था, जो कि घट करके आज के समय मतलब चौदह पंद्रह से आज के यदि तुलना करेंगे तो पॉइंट बाईस परसेंट हो गया है। इसके बाद बजट एलोकेशन फॉर हेल्थ की बात करें, इसमें स्लाइटली इंक्रीज देखने को मिला है। जैसे कि चौदह पंद्रह में जो कहना चाहिए पैसा एलोकेट किया जा रहा था, इसमें हमको थोड़ा सा इंक्रीज देखने को मिला है। जैसे कि पच्चीस पॉइंट पच्चीस परसेंट से पॉइंट अट्ठाईस परसेंट जी डी पी का सरकार ने वृद्धि करी है। अब हम ऑल मेंशन्ड स्कीम की बात कर ले रहे हैं यहाँ पर, इसमें डिपार्टमेंट भी शामिल है, तो जो बजट है वो डाउन हुआ है दो दशमलव एक परसेंट का जीडीपी के शेयर के हिसाब से देखा जाए। दो हज़ार तो सॉरी 2014-15 में 2.1 परसेंट था, जो कि घट कर के 1.53 हो गया है इस साल में। इसलिए जो जितनी भी अभी हम मेंशन किए हैं ना ये स्कीम, इन सबको मर्ज कर देंगे तो ये हो जाता है। तो कुल मिलाकर के फैक्ट वाली बात ये है, जो 2000 सॉरी पहले से और आज के समय से यदि हम तुलना करें, जैसे कि पहले के टाइम में सॉरी आज के समय में 1.53 हो गया है। कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के दौरान 2020-21 में काफ़ी ज़्यादा पैसा खर्चा किया गया था, 4.31 परसेंट जीडीपी का। अब सरकार ने क्या काम करी थी, 2019 में कारपोरेट टैक्स में कमी कर दी थी, लेकिन जब कहते हैं कि नौकरी करने वाले लोगों के टैक्स में कटौती करो तो सरकार नहीं करती है। तो कारपोरेट टैक्स में सरकार ने कमी करी, इसके बावजूद भी आपको अच्छा खासा टैक्स मिल रहा है, तो इसका मतलब क्या हो गया है कि हम ही लोग, हम ही लोगों के टैक्स से वो सरकार कमाई कर रही, कंपनियों से पैसा कम ले रही है, हमसे ज़्यादा वसूल ले रही है, ये दिक्कत हो गई है। तो इसका सीधा सीधा असर गरीब और जो वल्नरेबल सेक्शन है उसके ऊपर पड़ता है। भारत की स्थिति बहुत ख़राब चल रही है। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के हिसाब से देखा जाए बत्तीसवें नंबर की, एक सौ बत्तीसवें नंबर की रैंकिंग है हमारी। And today it is more unequal than it was during British rule. British अंग्रेज़ों के ज़माने से कहीं ज़्यादा inequality आज के समय में हमको देखने को मिल रही है। ये डेटा प्रस्तुत किया गया है वर्ल्ड inequality लैब की तरफ से। इस आर्टिकल के माध्यम से हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को रेगुलेट करने के बारे में चर्चा करेंगे। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आखिर होता क्या है? आज के समय में आप फेसबुक जब चलाएंगे ना तो एक चीज़ नोटिस करना, पहले जब हम चलाते थे तो उस समय में अपने जो जान पहचान वाले दोस्त हैं उन्हीं लोगों के पोस्ट आते थे। आज के समय में इतना फर्जी फर्जी पोस्ट आने लगी है कि एकदम दिमाग पूरा ख़राब हो जाता है चलाते चलाते। तो ये चीज़ कैसे संभव हो पा रही है? और ज़्यादातर चीज़ें फेसबुक आप चलाएंगे तो आपको वही दिखाई देगा कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसको देखें, ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसको कमेंट करें, इस प्रकार के पोस्ट ही हमको दिखाई देते हैं। ये सारी चीज़ें जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के माध्यम से संभव हो पा रही हैं। ठीक इसी प्रकार से यूट्यूब जब हम चलाते हैं तो उसमें देखते हैं यूट्यूब एक एल्गोरिदम को फॉलो करता है। जैसे आप एक बार कोई चीज़ सर्च मार लेते हैं, जैसे आपको जोक्स पसंद है, आपको किसी प्रकार का सॉन्ग पसंद है, या फिर आपको हंसी मजाक, लड़ाई झगड़े से रिलेटेड या जो कुछ भी पसंद है उस चीज़ को सर्च मारते हैं तो उसी उसी प्रकार के वीडियो फिर आना चालू हो जाते हैं। या फिर आपने किसी को सब्सक्राइब कर लिया है तो उससे रिलेटेड चीज़ें आपको आना चालू हो जाती हैं। ये सारी चीज़ें संभव हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के माध्यम से। कंपनियां इसलिए ऐसा कर रही हैं क्योंकि वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट कमाना चाहती हैं, ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसमें इंगेज रहें, इस प्रकार से वो एल्गोरिदम लाती हैं अपने सिस्टम में एआई के माध्यम से। और इसी एआई का इस्तेमाल करते करते मिसयूज़ भी बहुत होता है। मिसयूज़ का मतलब ये है जैसे कि लोगों की प्राइवेसी का उल्लंघन होना। इसके अलावा भी एक दो एग्जाम्पल हम आगे यहाँ पर चर्चा करेंगे। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में यदि देखा, आज के समय में हम जैसे कंपनियों की यदि हम बात कर रहे हैं ना, तो शेयर होल्डर की प्राइमेसी चल रही है। आज की अर्थव्यवस्था में जो मॉडर्न कारपोरेट गवर्नेंस रिजीम है वो कैपिटलिस्टिक हो चुका है। नियो कैपिटलिस्टिक इकोनॉमीज हमको देखने को मिल रही हैं। मतलब क्योंकि देश की सरकारें अपनी इकोनॉमी को चलाने के लिए कैपिटलिस्टिक एंड नियो कैपिटलिस्टिक चीज़ों का सहारा ले रही हैं। मतलब शेयर होल्डर को प्राइम रखा जा रहा, सबसे ऊपर रखा जा रहा है। इसका मतलब ये हो गया है कि आज के समय जो मॉडर्न कारपोरेशन होते हैं इनका जो ऑब्जेक्टिव है खाली प्रॉफिट जनरेशन हो गया है, वेल्थ क्रिएशन हो गया है for share holder and investor. वही बात जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर अब हम लोग तो यूट्यूब में शेयर होल्डर नहीं हैं, यदि हैं भी मान के चल लो, जैसे कि किसी ने कोई चैनल बनाया है, अब जैसे कि भारत में सबसे ज़्यादा जो देखे जाने वाले चैनल जैसे कैरी मिनाटी का हो गया या फिर और भी ये हंसी मजाक वाले लोगों का, तो ये एक प्रकार से इनको हम शेयर होल्डर बोल देते हैं। सर तो जो कंपनी होती है ना, यूट्यूब है, उनका बड़ा ख्याल रखेगी, क्या काम करेगी, कौन लोग ऐसे वीडियो को ज़्यादा पसंद करता है, उन्हीं उन्हीं को वैसे ही वैसे दिखाना चालू कर देती है। क्या है इसका मतलब? ज़्यादा से ज़्यादा कमाई करना है, शेयर होल्डर को भी ज़्यादा देगी, खुद भी ज़्यादा कमाई करेगी, यही बात हो जाती है यहाँ पर। तो अब हम जनरेटिव आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात करें तो वो एक ऐसा एग्जाम्पल है जहाँ पर कारपोरेशन इसका इस्तेमाल कर रहे हैं। ये अल्टरनेटिव गवर्नेंस स्ट्रक्चर लेकर के आ रहे हैं ताकि बैलेंस कर सकें कि कैसे करके हमको प्रॉफिट को जनरेट करना है एंड कैसे करके सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी हम हासिल कर सकते हैं।
अब इसी चक्कर में डाटा एक्सेस का इशू आ जाता है। डाटा एक्सेस का इशू आ जाता है मतलब जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट है ना, वो लोगों में बायसेस पैदा करता है, inequality पैदा करता है, भेदभाव कहना चाहिए। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल करना है तो सबसे पहले लोगों के डेटा की उसको ज़रूरत पड़ेगी। फेसबुक को आपके डेटा की ज़रूरत पड़ेगी, यूट्यूब को आपका डेटा चाहिए, तब जा कर के वो एआई का इस्तेमाल करेगी। इससे अब कंपनी तो हमारा डाटा ले ले रही है और हमको ज़ीरो रुपये दे रही है। दिक्कत वाली बात ये हो जाती है। दूसरी बात ये है, प्राइवेसी का भी कोई ख़ास ख्याल नहीं रखा जाता है। इसलिए तो आप देखेंगे ना, पता नहीं कहाँ कहाँ से फ़ोन आते रहता है। कोई कहता है बजाज फाइनेंस से बोल रहे हैं, कोई बोलता है कहीं से बोल रहा है, तो ये लोग हमारा डेटा कहाँ से चोरी कर लेते हैं, पता नहीं कहाँ से लीकेज होता है। पहली बात तो यही होती है कि कंपनी को आपका डेटा चाहिए, कैसे करके चोरी कर लेगी हमको नहीं पता चलेगा। इसके लिए उसको ट्रेन करना पड़ता है लार्ज लैंग्वेज मॉडल्स को। इसमें वो पब्लिक कंटेंट का यूज़ करती है। जैसे कि यहाँ पर यदि हम बात करें फेसबुक एंड इंस्टाग्राम की, ये लोग क्या काम करते हैं, इन लोगों को बोला गया कि आप पास कर दीजिए, रोक दीजिए आपकी आपके प्लानिंग को। फेसबुक ट्रेन करना चाह रही थी अपने लार्ज लैंग्वेज मॉडल्स को और इसके लिए वो सर कहना चाहिए जनता का डेटा इस्तेमाल कर रही थी। तो जो यूरोपियन कंट्रीज़ हैं ना, इस मामले में बहुत आगे हैं, उन्होंने मना कर दिया था। तो जो फेसबुक एंड इंस्टाग्राम जो शेयर हो रहा है उस कंटेंट से अपने कहना चाहिए ऐप को ये लोग कुछ चीज़ सिखा रहे थे और उसका फिर फ़ायदा वो लोग उठाते हैं। इससे लेकिन जो प्राइवेसी है ना यूज़र्स की, वो प्रभावित होती। अब अमेजन ने जैसे कि एआई का इस्तेमाल किया, एआई का इस्तेमाल करते करते दिक्कत ये पैदा हो गई कि जब वो भर्ती कर रहा था ना, तो वहाँ वो जो जिस एल्गोरिदम का प्रयोग कर रहा था उसमें हमको जेंडर बायसेस देखने को मिला। जेंडर बायसेस हम किसको बोल सकते हैं, जैसे कि लड़कियाँ ये काम नहीं कर सकती, केवल लड़के ही ये काम कर सकते हैं। And analysis and link words की यदि हम बात करें, एक प्रिंसटन यूनिवर्सिटी है, उन्होंने एक एक्सपेरिमेंट कंडक्ट कराया था, ठीक है। उन्होंने यूज़ किया था एआई सॉफ्टवेयर का ताकि एनालिसिस कर सकें, लिंक कर सकें वर्ड को। तो उन्होंने ये पाया कि जो यूरोपियन नेम्स होते हैं ना, ये काफ़ी बेटर रहते हैं, प्लीजिंग रहते हैं यदि हम अफ्रीकन अमेरिकन काउंटर पार्ट की तुलना करें तो। इस प्रकार से भी बायसेस हमको देखने को मिलता है।
अब जो क्रिएटर ऑफ एआई होते हैं, to act responsibly toward all stakeholder, responsibility की बात आ जाती है तो ये जो हमको भेदभाव दिखाई दे रहा है, जो inequality क्रिएट हो रही है, इसको कैसे करके ठीक कर सकते हैं, तो जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को क्रिएट करने वाले लोग हैं ये उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है। इसके अलावा आ, उनका जो कारपोरेट गवर्नेंस स्ट्रक्चर है इसमें थोड़ा सा चेंज लाने की ज़रूरत है। न्यूज़ वाले आर्टिकल की तरफ यदि हम चलें तो एक आर्टिकल है जो कि यूनिवर्सल सिविल कोड से रिलेटेड है। पार्टिकुलरली देखा जाए 15 अगस्त को जब स्पीच दे रहे थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, तो उन्होंने बोला था सेक्युलर सिविल कोड लेकर के हम आएंगे। तो सबसे पहले सिविल यूनिफॉर्म सिविल कोड की हम चर्चा कर लेते हैं। तो देखिए मोटे तौर पर देखा जाए सरकार सिविल कोड लाना चाहती है। अभी हाल फिलहाल का एग्जांपल यदि हम देखें, जैसे कि सरकार ने तीन तलाक को ख़त्म कर दिया है, तो ये भी एक यूनिवर्सल सिविल कोड का एग्जाम्पल हो सकता है। क्यों? जैसे कि हिंदुओं में तलाक की जो प्रथा है, मुसलमानों में जो तलाक की प्रथा है, दोनों में भेदभाव टाइप का हमको दिखाई देता है। सरकार सोचती है कि जैसा हिंदू लोग फॉलो कर रहे हैं वैसा ही मुसलमान लोग भी फॉलो करें, वो अपने धर्म के हिसाब से ना चलें। तो जैसे तीन बार बोल दिए तलाक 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 तो तलाक हो गया, ऐसे करके पता नहीं कितनी बीवियों को तलाक दे दिए और कितनी बीवी रख लिए। तो सरकार सोचती है कि यूनिवर्सल सिविल कोड हम लेकर के आएंगे। फिर दूसरा मुद्दा हो सकता है दूसरा मुद्दा हो सकता है ज़मीन के मालिकाना हक को लेकर के, ठीक है, जैसे कि और एक और चीज़ हो सकती है, अपने फैमिली में माँ बाप की डेथ हो जाती है तो उनका उनकी संपत्ति में जो हिस्सेदारी है बेटियों को मिलेगी कि वाइफ को कितनी मिलेगी, पति को कितनी मिलेगी, ये सारी चीज़ें सब धर्मों में समान हो सकती हैं। ये सारी चीज़ें सिविल कोड के अंतर्गत सरकार करेगी। तो जो यूनिवर्सल सिविल कोड है इंडिया में वाइडली डिबेटेड रहा है जब से पहली जो पिटीशन है फाइल करी गई थी 2019 में कि आप फ्रेम करिए यूसीसी ताकि प्रमोट किया जा सके नेशनल इंटीग्रेशन को, gender justice, equality and dignity of women. इसलिए कहना चाहिए ये आर्टिकल बहुत ज़्यादा डिबेटेड रहा है। आर्टिकल 44 की हम बात करते हैं। आर्टिकल 44 जो है रिलेट करता है directive sorry directive principle of state policy. ये क्या हो सकते हैं? नीति निर्देशक तत्व, मतलब सरकार को ये ये काम करना चाहिए। उनमें एक चीज़ आ जाती है यूनिवर्सल सिविल कोड की, समान नागरिक संहिता जिसको बोला जाता है।
तो बहुत सारी चीज़ें हैं, अलग-अलग कानून हमारे यहाँ पर चलते हैं, जैसे कि हिंदू कोड बिल हो गया, सक्सेशन एक्ट हो गया, हिंदू मैरिज एक्ट आ गया, माइनॉरिटी गार्जियनशिप एक्ट आ गया, एडॉप्शन एंड मेंटेनेंस एक्ट है। ये सब जगह अलग-अलग हैं। इस चीज़ को हमको एक करना है। इसके लिए सरकार क्या करती है, यूनिवर्सल सिविल कोड लेकर के आना चाहती है। नेक्स्ट वाला जो न्यूज़ का आर्टिकल हम देखने वाले हैं ये पार्टिकुलरली आया है उड़ीसा से। यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो गवर्नमेंट एंड प्राइवेट स्टाफ रहेंगे उड़ीसा में, इनको एक दिन का मेंस्ट्रुअल लीव मिलने वाला है। मतलब मासिक धर्म के दौरान इनको एक दिन की छुट्टी रहेगी। पार्टिकुलरली जो फर्स्ट दिन रहता है इस दिन ज़्यादा तकलीफ़ होती है, इसलिए एक दिन की भी यदि लीव इनको मिल जाती है तो बहुत अच्छी बात है ये। तो कुल मिलाकर के ये जो कदम है महिलाओं की डिग्निटी के लिए, उनकी गरिमा और सम्मान के लिए बेहतर कदम है। वही है कि एक दिन की जगह इनको ज़्यादा दिन की लीव दिया जाना चाहिए था। उड़ीसा के डिप्टी चीफ मिनिस्टर, ठीक है, प्रवती परिधा, इन्होंने थर्सडे के दिन अनाउंसमेंट किया है एक दिन का paid menstrual leave state government and private sector employees के लिए। मतलब प्राइवेट कंपनी में भी यदि काम करेंगे तो भी आपको मिलेगी। हालांकि देखा जाए ये जो लीव है ऑप्शनल है, मतलब एम्प्लॉय ले सकता है तो ले, नहीं ले सकता है तो नहीं ले। तो मैं Miss Parida who was also in charge of the women and child development department, इन्होंने अनाउंसमेंट किया है जब वो इंडिपेंडेंस डे को सेलिब्रेट कर रही थी कटक में। तो जो वुमेन एम्प्लॉय हैं वो लीव ले सकती हैं फर्स्ट और second day of the menstrual cycle, पहले दिन या फिर दूसरे दिन आप छुट्टी ले सकते हैं, एंड ये जो है ऑप्शनल है। तो एक जो उड़ीसा की लड़की है ना, उन्होंने क्या काम किया था, उड़ी सॉरी एक जो उड़िया की गर्ल है इसने क्या काम करी थी, ए, उड़िया लड़की ने मासिक धर्म के दौरान सवेतन अवकाश की मांग करी थी। कहाँ पर? नैरोबी में संयुक्त राष्ट्र नागरिक समाज सम्मेलन 2024 में। तो हो सकता है वहाँ से थोड़ी सी सरकार सीख ली होगी और ये कदम उठाई होगी।